हलो चो भेरी भेरी गुड मार्निंग टू आल अफ यू तो कैसे हैं आप लोग अच्छे हैं अच्छा चला है ना आप चलना भी चाहिए क्योंकि आप दौर जो है रुकने ठाहरने थमने का नहीं है तेजी से बढ़ना है आगे हम लोग को बहुत कुछ आगे करना है एक्जाम प्रोल टेकनिक मोडल सेट का ही आपका एक सेमेपल पेपर हम आपके सामने ले के आए हैं वो सेमेपल पेपर क्या है वो देखिएगा तो यह आपका टार् realistic के लिए बहुत ही उपड़ी होगी ठीक है और chemistry का सेट आपको लाया जया फिर से वहीं बार बार समस्या होता है Chemistry मे तो इसको डूर कर लेना है, mathematics का तो दूर किये, physics का भी है, तो इससे पहले भी lecture गया होगा, मैत का तो दिन परती दिन, दिन परती दिन, दिन परती दिन हम जैसे जैसे आगे बर रहे हैं, वैसे वैसे पुराने चीज़ सिखाने के साथ नया नया चीज रिजॉल्व करके लाते हैं तो इसमें बहुत यूनिक चीज और बहुत अच्छा-चा कॉंटेट लाए हैं पहले जिस टॉपिक से कोस्टन आता था उस टॉपिक से हम कोस्टन बताते थे और अभी तक जितने सेट आपको बताये थे जिसे कोस्टन आया था कुछ को हमने इग्नोर कर दिया था क्योंकि एक बिलाक्चर को हम महा मैरातन की तरह देर दो घंटा नहीं ले जा सकते थे तो चार पांच कोस्टन का चार पांच चैप्टर एटेच करते थे जो छूटा बढ़ा होगा सब को इसमें कभर करेंगे तो मोडल सेट नंबर आपका थार्टीन है ठीक है दो हजार तईस के पर करना नहीं हमने पहले भी कहा जो रुख गया समझो थर गया पानी भी अगर चलता है वो भी अगर इस्थिर हो जाता है तो उसमें भी कीरे पर जाते नाला का भी पानी अगर करेंट में होता है नाला का पानी भी अगर धारा में होता है तो उसमें कीरे नहीं लगते हैं तो ह हम लोग को वैसा समझदार हम लोग अल्रेडी हैं तो आगे बढ़ेंगे यह तो मिलना तय है तो चली आगे देखते हैं क्या है तो आज का जो हमारा थीम होगा आज जो हम केमेस्ट्री टॉपिक के स्टार्ट करेंगे तो अंदर जाने के बाद आपको समझ में आएगा कि क्या पहले हम लोग को आप सबसी बता देते थे आज जितना चीज है सब को गुप्त रखेंगे और जैसे ही एक दो कोस्टन करेंगे आपको अल्रेडी दिमाग में आ जाएगा कि सर क्या कहने वाले थे चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोस्टन हमारे पास क्या है देखिए पहला रेडियो एक्टिव क्या होता है तो यह जरा सा समझेगा रेडियो एक्टिव क्या होता है तो रेडियो एक्टिव जो होते हैं रेडियो सक्रिये सबस्टांस होते हैं रेडियो सक्रिये पदार्थ होता है यह रेडियो सक्रिये पदार्थ जो होता है उसमें जो नुक्लिया अनेस्टेबल होता है बहुत ज़्यादा ओस्थाई होता है क्या होता है हाइली अनेस्टेबल होता है बहुत ज़्यादा ओस्थाई होता है बहुत ज़्यादा ओस्थाई तो कोई भी चीज दुनिया का नेचर होता है यह हमारा नेचर का रूल है तो कोई भी चीज एस्टेब प्राप्त करने के लिए कि अच्छे करेंगे अच्छा काईन जॉब हो जाएगा, आपना बंगल होगा आपना गारी होगी, अच्छी पतनी होगी, अच्छा परिवार होगा, एस मौच करेंगे, ढंग से जिएगे तो सब stability नेता क्यों struggle करता है कि चुनाब में जीर जाएंगे जितने के बाद हमको ये security मिलेगा ये fund मिलेगा वो मिलेगा जी भर के लूटेंगे जी भर के खाएंगे बिल्कुल वैसे ही सारे चीज अपने आपको stable करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी बेटा जो unstable nucleus है जितने भी और स्थाई नाभिक होते हैं उसमें आपका spontaneous process होता है कौन सा process होता है spontaneous process कहने का मतलब है कि तात्षनिक process तात्षनिक process यानि जो तत्षन में होने वाला process है जो तुरत होने वाला process है वो तुरत यानि rapidly fraction of time में बहुत तेजी से जो अभिक्रिया होगा उसको तत्षन तत्षन यानि तात्षनिक प्रोसेस का जाता है तो यहाँ पर आपका तात्षनिक प्रोसेस होगा और जैसे ही रेडियो एक्टिव आपका highly substance decay करेगा तो decay करने के बाद वहाँ पर बहुत सारे आपके suitable particles यहाँ से release करते हैं वो suitable particles क्या है वो हम आपको बता दे यहाँ से emit करता है suitable particles आपको alpha, beta और gamma यह सब particles यहाँ से क्या होता है बीटा, gamma, particles और alpha, beta, gamma रे जो highly dangerous रे होता है बहुत ज़्यादा नुक्सान फूल होता है यह यहाँ से release करने लगता है यह क्या करने लगता है यह आपको पता होगा और इसको खोजने का काम कोण किया था तो हैंरी बेक्यरेल ने 3896 में खोजा था रेडियो अक्टिव सब्स्टांस जो थे हैंरी बेक्यरेल जो था वो आपको 1896 इस भी में हैंडी बेक्वर्ल के दोरा आपको रेडियो अक्टिव ए स्पॉझेनियस प्रोसेस जो होते हैं उस प्रोसेस से जो alpha beta gamma ray निकलता है उसको खोजने का काम कुन किया था तो हैंडी बेक्वर्ल में किया था 800 कब में 896 में तो यह भी कोस्टन आपको पूछ सकता है कि alpha बीटा औरगामा डे का किस ने किया ताक बंद कर के हैं दुनारे किस इस्वी में किया था तो हम Лोग लिख सकते हैं किया mask 1996 में आप हमारे साथ लिखते हुए आगे बढ़ेंगे आप हमारे साथ लिखते हुए क्या करेंगे आगे बढ़ेंगे ठीक है अब यहां पर जो कोस्टन आता है यह अलफा बीटा गामारे तो पहला चीज आपके कोस्टन में कहता है कि रेडियो एक्टी भी घटन यानि जब इसका हम लोग रेडियो एक्टी प्रोसेस में एक बारे पहला बार फ्रस्ट बार में क्या उत्सरंजित होता है इसेब आपको कोस्टन आता है और गामारे क्या होगा उससे भी आपको कोशन आता है तो हम इसको भी एके करके समझेंगे हम इसके लिए आपको कुछ content आपको पहले से डाल दिए हैं और बताए हैं कि क्या होता है कि alpha-a बेटा क्या होता है deflected towards the negative plate आपका electric field में किसी भी electric field में जैसे माल लो कि यहां पर हम electric field ढाल दिए negative charge का electric field है negative charge का electric field है तो नौर्मली inward होगा ऐसे करके आपका इसका electric field होगा और इस electric field में आप क्या किजेगा alpha-a को यहां से ले जाएगा तो alpha-a इधर जाके क्या करेगा डेवियेट कर जागा इससे क्या हो जागा बिचलित हो जाएगा तो डिफ्लैक्टेट ट्वार्स तर नीगेटिव प्लेट आफ एलेक्ट्रिक field में यह क्या कर जाता है डिफ्लैक्ट कर जाता है अपने रास्ता से भटक जाता है जब नीगेटिव चार्ज को जैसे माल लो माल लो हम अलफारे है तो हम अलफा पार्ट किस जा रहा है जा रहे हमारे बगल में हमारे बगल में यह हमारे सामने क्या आजाएगा जैसे हमारे सामने आपको गारी के सामने में कोई आदमी खड़ा हो जाता है ता आप गारी कैसे मोड लेते हैं वैसे ही हम अगर हलपा पाट किर से आपकड से तक्राइंगे हम उससे क्या ओजाएँ हम अपना रास्ता कर देंगे और वहां से अपने रास्ते से भतक बॉर्ट क्क्या था यह था इस्काबरी अकट्रॉन का हुआ था तो दिमार्ज से विश्काबरी आफ Shabbat करवाए गया था उसमें इसका इस्तमाल किया गया था तुम्हारा बीटा डे जो होता है वो भी डिफलेक्ट करता है लेक्ट्रिक फिल में लेकिन कब जब यह पोजेटिव चार्ज होगा तो इसका इलेक्ट्रिक फिल नॉर्मली इनवाड होगा 90 डिगरी का कौन बना के अंद एक जो अलफा पार्ट्किल्स होता है वो अपने साथ दो पोजेटिव चार्ज को और फोर यूनिट मास यानि चार यूनिट मास नीगेटिव चार्ज होता है और दो पोजेटिव चार्ज को अपने साथ लेके जाता है प्रतेक अलफा पार्ट्किल्स दो यूनिट होता है क्योंकि electron का मास होता कितना है तो 9.1 into 10 to the power minus 31 kg यह बहुत छोटा होता इसलिए काता है कि बीटा पार्ट कुछ जो होते हैं वो एक निगेटिव चार्ज कुट होता है निगेटिव चार्ज का मास नहीं होता है यह क्या करता है दो पोजेटिव चार्ज कुट होता है electron का मास कितना होता है तो 1.672 into 10 to the power minus 24 kg यह फिर minus 27 minus 27 ग्राम ठीक है तो यह आपका जो कहानी इसका दिया गया पोजेटिव चार्ज को ढ़या और चार यूनिट मास को ढ़या अब कहता है कि यह एक निगेटिव चार्ज को ढ़ता है जैसे मास ओफ एलेक्ट्रों यह आपका डवली आउनाइज हमने रदर फॉर्ट के एक्सपेरिमेंट मैं आपको समझाया था ज़रा याद होगा हम यह यहां पर दिखा दे कि रदर फॉर्ट क्या किया था कि हिलियम पार्ट के जो था इसको आउनाइज किया था तो हिलियम का एक नमर कितना होता है दो होता है और अटमिक मास कितना होता है फोर होता है जब एक एलेक्ट्रों को इससे निकाला तो एक प्लस में चेंज किया जब रदर फॉर्ट ने क्या क्या दूसरा एलेक्ट्रोन के यहां से निकाला जैसे ही दूसरा एलेक्ट्रोन को यहां से निकाला तो यहां से बहुत सारे रे क्या हो रहे थे बाहर निकल रहे थे बहुत सारे यहां से बाहर हो रहे थे और इसी रे को क्या नाम दिया था अलफारे र नाम रखा था या alpha particles नाम रखा था नेक्ट देखिएगा आगे यह इसका कहानी था दूसरा कहता है produces maximum ionization of gases due to kinetic energy अब जो alpha particles बाहर निकलता है उसके पास बेटा बहुत kinetic energy होता है kinetic energy का होता है half mba square mass भी है उसके पास और बहुत ज्यादा velocity होता है वह cathode experiment पर हम बहुत अच्छी तरह से समझाएं तो कहता है कि उसका mass ज्यादा होता है mass भी होता है electron के अपक्षा तो ज्यादा होता ही है और उसका velocity ज्यादा होता है तो बहुत ज्यादा kinetic energy होता है और जब kinetic energy होगा तो जितने भी gases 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 particles उसके बीच में रास्ते में आते हैं सारे gases particles को Ionize कर देता है वह एलेक्टरोन तो देगा ने, एलेक्टरोन लेगा nicht, गैस है नन मैटल है, तो सारे गैस पार्टकिल्स को maximum आएओनाइज करने का काम कोन करता है यह, यह आपका प्रोडूसेफ लेस आएओनाइजसन गैसेज आलफ़ा पार्टकिल्स के competition में बीटा particles भी gas को ions के फॉर्म में बदलता है लेकिन alpha particles के competition में कम बदलता है penetration power किसी भी चीज में चूबने की सकती जैसे हम x-ray को तुम्हारे सामने से गुजार दे आप लोग x-ray करवाने जाते हैं आप देखते होंगे कि जब आप आप x-ray करवाते हैं तो x-ray जिस पार्ट का करना होगा उसका कर लेगा बच्चा है थोड़ा सा डेविट कर जाएगा तो कुछ दिर बाइठी फिर करते हैं ठीक है कुछ दिर बाद फिर करेगा तीसरा बार भी आप गलती कर दीजेगा तो कहेंगा आज नहीं करेंगे x-ray कल आईएगा कल हम आपका x-ray कर देंगा ऐसा क्यों कहता है आप लोग जानते हैं क्योंकि वह highly powerful रे होता है ज्यादा देर तक उस रे को आपके बॉडी से अगर गुजारेगा आप देखो ना कि कितना पावर्फुल है जब हम टॉर्च जलाते हैं तो हमारा हाथ का परचाही बनता है और जब हम यहां पर x-ray को पार्स करवाते हैं तो जो मसल्स है उसको छेद कर देता है बचता क्या हड़ी तो हड़ी से वह नहीं पास किया हुआ है जहां तूटा हुआ राता है वहां से वह पिल्कुल गुजर जाता है ऐसे अगर मान लो कि हमारा टॉर्च से ही होता तो क्या होता है ऐसे कर लेते ऐसे करके टॉर्च जला लेते और देख लेते कि कहा हड़ी क्या फ्रेक्चर है तो लोग अपने बना भी सकता तो इसका penetration power जो होता है penetration power जो चूबने की सकती होती है वो आपको क्या होता है कि बहुत कम होता है क्योंकि इसका mass बहुत ज्यादा होता है mass ज्यादा होता है उसका दो कारण एक तो यह दो positive charge को होता है आप उसके बाद 4 unit mass को होता है positive charge का भी mass होता है 1.672 into 10 to the power minus 20 सेबेन माइनस 27 केजी या माइनस 24 ग्राम तो दो है तो दो उसे गुणा हो जाएगा फोर यूनिट मास को भी ढूने का काम करदा है तो मास जाधा होने के कारण इसका पेनेट्रेशन कम हो पाता है यानि काटी को जब हम ठोकते हैं जैसे यह है इसको इसके अंदर डालना है तो जो नुकिला पार्ट होगा फोर्स बरावर क्या होता है प्रेसर बरावर फोर्स बर्टारिया होता है तो नुकिला पार जालते हैं तो इसका मास ज़्यादा होने के कारण इसका पेनेटरेशन कम ह लेकिन इसका बीटा पार्टकिल्स का पेनेट्रेशन उससे क्या होगा जादा होगा और इसका जो गामा पार्टकिल्स का पेनेट्रेशन होगा वो बेटा बहुत जादा होगा गामा पार्टकिल्स जो होंगे उसका पेनेट्रेशन बहुत जादा होगा गामा पार्टकिल्स क् बहुत ज़्यादा आबिर्ति आपका किसका होता है गामा रे का और यह आपका electromagnetic radiation होता है दोनों गुन यानि electric गुन भी और magnetic गुन भी पाया गया है और बहुत ही powerful रे होता है दस alpha रे have no charge अब कहता है कि गामा रे गामा रे के पास क्या होता है नो इसके पास कोई charge होता है नो कि इसके पास कोई mass होता है तो आपको पता होगा कि charge और mass किसी पस्तू के पास नहीं होगा किसी substance के पास नहीं होगा तो वो क्या हो सकता है तो कहता है कि not deflected from the path दिए पाद्ड़ एलेक्ट्रिक फिल्ड में भी या मैग्नेटिक फिल्ड में भी दोनों के दोनों फिल्ड में यह पाथ से डिवियत नहीं होता है क्योंकि चार्ज भी नहीं है मास भी नहीं तो फॉर्स लगता कहां है या तो मास तब लएगा नहीं तो चार्ज होगा तब लएगा चार्ज क्य यानि मास होगा तभी चार्ज होगा जिसके पास नहीं मास नहीं होगा उसके पास चार्ज संभब नहीं है लेकिन अगर मास है चार्ज नहीं है तो फॉर्स ओफ एट्रेक्शन लाएगा ठीक है सिंग लेखी फॉर्स फॉर्स ओफ एट्रेक्शन बल लाएगा और मास होए उसक उसके पास ना चार्ज है न मास है तो यह डूर मेटिक फील इसका कोई प्रभाव यानी गामा रे पर न उलक्तरिक फिल कोई प्रभाव परता है बैधू च्चित्का और नहीं चुम्बक च्यट्र का इस पर कोई प्रभाब ने पड़ता है अब काता है प्रोडूसेज मीनिमम आउनाइशन ये गैसे यानि ये आपका मीनिमम आउनाइशन ये भी आउनाइशन सबसे ज्यादा आउनाइट कुन करता है गैस को तो सबसे ज्यादा अलफा रे करता है उसके बाद बीटा रे करता एक चीज और जिससे आपको question पूछता है, मैं आपको बता दूँ कि ये भी radiation है, तो चुकि light है, light radiation energy का form होता है, तो ये भी radiation आपको दिया हुआ है, तो ये जो आपका velocity होता है, बेटा किसका, alpha-reka जो velocity होता है, वो velocity of light का कितना गुना होता है, alpha-reka velocity, आपको अगर पूछ देगा, कहीं भी velocity किसका निकालने के लिए, alpha-reka जैसे यहाँ पर जगह हम लिखते है, velocity किसका alpha-reka, तो alpha-reka velocity, speed of light कितना होता है, 3 into 10 to the power 8 meter per second, का कितना हिसा, दसमा हिसा, यानि 3 into 10 to the power 7 meter per second, alpha-reka speed of light कितना हो जागा, 3 into 10 to the power 7 meter per second, ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि velocity जो alpha-reka होता है, alpha-reka किरिन का जो velocity होता है, वो आपको velocity of light का 1 बटा 10 गुना होता है, कितना होता है, 1 बटा 10 गुना होता है, इसलिए इसका velocity इतना हो गया, next, आगे देखिएगा, आगे क्या कहता है, क्या कहता है, कि जब कोई भी एक nuclei, यानि, जब कोई nuclei आपका break करता है, nuclei आपका तूटता है, nuclei का radioactive decay होता है, जब radioactive decay होगा, किसी भी nuclei का, अगर वहाँ से बीटा पार्ट किस निकलेगा, तो वहाँ से एक proton बाहर निकलेगा, वहाँ से क्या होगा, उसमें एक proton आपका बर जाएगा, उसमें क्या हो जाएगा, एक proton आपका बर जाएगा, कब, जब आप कोई भी alpha यानि radio से क्रिये, कोई भी पदार्थ का decaying होता है, आप गटन होता है, जब वह तूटता है, तो वहाँ से आपको बीटा रे बाहर निकल लहा है, एक मिन्स कि उसमें एक proton का संख्या बर रहा है, एक proton का संख्या बर रहा है, तो वैलोसिटी, इसके comparison, इसका वैलोसिटी, और गामा रे का जो वैलोसिटी होता है, वो भी हम आपको समझा दे, अगर गामा रे का वैलोसिटी का थी है, तो गामा रे का भी वैलोसिटी का होगा, अब बेटा जड़ा चर्चा कर लेते हैं, यहाँ पर आप देखेगा, कि अलफा पाटिकल्स क्या होता है, नूपलियर आनेस्टीबिलीटी क्या होता है, हमने इससे पहले भी बहुत सारे आपको combination का rule बताया था बहुत साले law बताये थे 5-6 law हम आपको बताये थे और बोले थे कि nuclear chemistry में ये काम नहीं करता है ये जो reaction होगा उसमें काम नहीं करेगा कुछ तो काम करता होगा क्या सब करता है सो देखते nuclear instability क्यों होता है अब कहने का मतलब ये है कि बेटा nucleus आपका ये आपका atom है atom का संदचना है इसमें आपका ये nucleus है आप कहता है कि ये unstable क्यों होता है आपसे अगर question पूछ दे कि आपका nucleus नाभिक जो होगा वो आस्थाई क्यों होगा जड़ा सोचिए जड़ा सोचिए कि नाभिक आस्थाई क्यों होता है जड़ा सोच के बताईएगा कि नाभिक आस्थाई क्यों होता है क्यों होता है नाभिक आस्थाई नाभिक आस्थाई इसलिए होता है क्योंकि नाभिक का साइज तो हम पहले बताये थे discovery जो किया था कौन किया था रधर फॉर्ट ने इसको खोजा था किसके discovery of nucleus या alpha scattering experiment की मदद चे खोजा था alpha procreiner परयोग या फिर नाभी का खोज नाम दिया गया था जिसको रधर फॉर्ट परयोग करवाया था नाभी को खोजा तो बोला कि nucleus जो atom ह होता है परमानू के केंदर में केंदर में होता नहीं लेकिन मान लिया था कि परमानू के center पर केंदर में एक बहुत ही छोटा सा पार्ट किस होता है जो बहुत ज्यादा हाड होता है कठोड होता है बहुत ज्यादा dense घंगना होता है rigid होता है अडिग होता है जिसके shape size को हम न लगता है समान आवेच के बीस में क्या लगता है एक maternal काम करेगा उपट सकता है फैंस के तो फिर भी नूकलियस यह stable क्यों रहता है क्योंकि उसको neutralize करने का उसके बीच जो बल लगता है proton proton के बीच में उस बल को कम करने का काम कोन करता है तो neutron करता है काता है कि neutron of the nucleus decreases the above part उपर जो proton proton के बीच में बल लग रहा है उस बल को घटाने का काम नूट्रोन करता है जो किसमें पाया जाता है नूट्रोन का राशियो निकालेंगे तो एस्टेबिलीटी के लिए नूट्रोन और प्रोटोन का राशियो कोई भी नूट्रोन नूट्रोन आपका एस्टेबल है तब नूट्रोन और प्रोटोन का राशियो one is to six होगा, यानि six proton तो उस पर कम से कम एक neutron आपको कहीं पाया जाता है nucleus में, छो proton पर एगो neutron अगर कहीं पाया जाता है नाभीक में, it means कि वो stable होगा, अगर छो गो प्रोटोन है, आएक के गो neutron है तो यानि वो unstable हो जाएगा, दोनों का ratio होना चाहिए, एक conditional आपका बुक लिखता है कि neutron और proton, neutron और proton का ratio one is to six है, इसका मतलब यह stable होता है, gamma ray का speed of light, velocity of light के बड़ावर होता है, तो आप लोग को यह पता चल गया हो, के radioactive decay क्या होता है, अब जरा साम आपको बता दे, कि दोनों तीनों का कहानी तो आपको इसे पहले तो एक question हम करवाए थे, यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, जैसे आपको कोई particle से x-ray है, तो x-ray का mass atomic number को z से atomic mass को एसे represent करते हैं, जैसे आप इसका डिके करवाना है, जैसे ही आप इसका decaying करवाए गा, तो यहाँ से अलफा एमिशन करवाए गा, अलफा जैसे ही निकले गा, तो अलफा एमें में बेटा दो चीज़ हुआ, एक atomic number आप अलफार में हुआ क्या सो देखिए काता है दो positive charge को ये carry करता है और 4 unit mass को carry करता है ठीक है तो दो positive charge को carry करेगा और 4 unit mass को carry करेगा कैसे करेगा हम इसका कहानी पूरा आपको खतमी कर देते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा कि Z जो आपका दिया हुआ है ये तो ये Z-2 हो जाएगा और ये A-4 हो जाएगा यहां से अलफारे है तो helium atom का पर्योग करेगा और यहां पर आपका Q जो बीटारे है वो question Q के form में यहां से अलफारे emission होगा तो ये आपका अलफारे के form में helium ions आपको ऐसे बाहर निकलते हैं तो mass में यहां पर परिवर्तन क्या आपका चार यूनिट घट गया दिखाई दे रहा है और atomic number जो number of proton होता है तो number of proton कितना unit तो दो यूनिट proton घट रहा है और चार यूनिट आपका mass घट लाए तो यह तो अलफा emission करवाईएगा तो आपका बनेगा क्या ए अब इसमें क्या हो जाएगा कि एक proton आपका बर जाएगा अभी बता है एक proton बर जाएगा mass पर कोई प्रभाब नहीं परेगा रे जो यहां से निकलेगा वो बीटा रे निकलेगा कौन सा रे निकलेगा बीटा रे निकलेगा तो अलफा बीटा गामा रेडियो एक्टिव नुक्लियस अने स्टेबिलिटी सब आपको थोड़ो समझ में आग्या होगा बहुत इंपोर्टेंट था प्रत एक बार कोस्टन इसे पूछा हुआ था इसलिए हमने इसको थोड़ो तोड़ दिया सब चीज एक एक करके समझा दि नहीं तो बीटा रेको करेगा या तो अलफा रेको नहीं तो बीटा रेको एक बार में यहीं करता है जैसे हम अलफा का दिखाए नहीं तो बीटा का गामा का नहीं होता है नेक्स्ट अगला कोस्टन देखिएगा नेक्स्ट कोस्टन क्या कहता है यह तो तो आपको समझ में वेलोसिटी जो होगा एक बटा दस गुने वेलोसिटी आफ लाइट होगा और जो गामा रे का वेलोसिटी होगा अब यह बताएं गामा रे का वो वेलो सिटी ओफ लाइट के बड़ावर होता है प्रकास के बड़ावर होगा ठीक है तो क्या कहता है यहाँ पर एक ग्रेटर दैन इक्वल टू और यह इक्वल टू था ठीक है यानि कौन सा अप्सटन होगा सीजदा क्रेक्ट अग्या समझें नेक्ट कोस्टन उसको पर लिए सब पर लिए अब बिटा क्या कहता है प्रोटॉन प्रोटॉन क्या होता है तो पहले हम प्रोटॉन को अपरेट कर देते हैं दोनों कोस्टन को तो देखी लिए आप प्रोटॉन का देखिए प्रोटॉन सबसे बड़ी चीज है कि प्रोटॉ होता है one one एक आपका deuterium होता है one two एक आपका tritium होता है one or three one or three ये तीन चीज़ होता है अब हमको चर्चा क्या करना है तो proton proton आपका positively charged particles होता है यह आपको पता है कैसा particles होता है positively charged particles होता है ठीक है धनात्मक कन होते हैं धनात्मक आभेसित कन होता है proton symbol आपका यह होता है इसको खोजा कुन था तो रधर फॉर्ट जब एक्सपेरिमेंट कर रहा था रधर फॉर्ट के साथ गॉल्डेश्टीन भी था रधर फॉर्ट और गॉल्डेश्टीन जब एक्सपेरिमेंट कर रहा था तो उस समय एक्सपेरिमेंट कर रहा था तो उस समय एक्सपेर कि द्वारा गया था डिस्कावर्ड किसके द्वारा किया गया था तो दोनों नाम था बहुत जगा आपको रधर फॉर्ट लिखता है नामा करन भी किया था रधर फॉर्ट था और आपका गोल्डेस्टीन भी था क्या था गोल्डेस्टीन भी था उसके बाद एलक्ट्रोन पर जो relative charge होता है, electron पर कौन सा charge, जो relative charge होगा, जिसको minus 1 होता है, हम लोग लिखते हैं, electron का जो absolute charge होता है, कौन सा charge, बिलकूर निश्ची ताबे, तो ये electronic charge आपका कितना होगा, प्लस में, 1.672 into 10 to the power, 1.672 into 10 to the power minus 19 कूलम, जितना electron पर होता है, लगबर proton, semi रहता है, ठीक है, थोड़ा बहुत का अंदर, वहां 602 होता है, यहां 672 होता है, चार्ज में, अब इसका जो मास होता है, किसका, मास किसका, प्रोटोन का तो अभी बताया है, 1.67 into 10 to the power minus 27 kg लिखो, या एक 1000 से इसको गुना कर दो, तो 1.67 into 10 to the power minus 24 गराम लिखो, तो यह कहानी किसका था, electron का था, शुरू में, जब electron को खो जा गया, तो यहां पर बताया गया, कि electron जो होते हैं, fundamental particles होते हैं, यानि, fundamental particles होता है, कैसा particles होता है, fundamental particles होता है, fundamental particles कहने का मतलब, वैसा particles, ठीक है, वैस जो किसी पर depend नहीं करता हो, किसी पर निर्वर नहीं रहता हो, उसी को fundamental particles या मौलिक कन कहा जाता है, तो वैसे आपके atom में, जो होते हैं, atom में, आपका बहुत सारा कन पा जाता है, अभी तक 36 ऐसे particles है, या कन है, जिसके विशे में हम लोग जान चुके है, नाम भी जानते हैं उसका, लेकिन उसमें तीन fundamental particles होता है, तो fundamental particles में electron, proton और neutron होता है, बाद में जाके इसको electron, proton और neutron को क्या किया गया, अलग, proton आपका hydrogen के symbol बराबर होता है, लेकिन भारी hydrogen के नाभी के बराबर नहीं होगा, यह option नहीं होगा, धना बेशित होता है, तो proton है, अब काता एक मुलभ मुलभूत करन आपका proton है, ठीक है, धना बेशित तो बहुत सारे होते है, एक मुलभूत करन आपका क्या है, proton है, समझ में आया, यह था proton का कहानी, पूराज कुंडली आपको proton का हम आपके सामने रख दिये, चली, अगला question देखते है, proton देखिए, यहाँ symbol लिखा हुआ है, क अपको लग रहा था गलती की, प्लस वन, यह आपका मास जो होता है, क्या होता है, यह सवार आपको लिखने के लिए दे दिये थे, कि अपना लिख लीजेगा, अब कहता है, क्या कहता है, next question देखिएगा, आगे क्या कहता है, एक धातु के तीन औकसाइड, एक आपका मेटल इसको ध्यान से देखेगा कि 76.47 metal present in इतना क्या था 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 इतना ग्राम अचा इतना metal present in कितना इतना metal आपका एक धातू के तीन ओक्साइट्स है प्रतेक में धातू की मात्रा क्रमसा इतना इतना है तो 100% में 76.43 है तो oxygen इसमें कितना होगा तो 100 में से घटा दीजेगा किसको 76.47 को जैसे ही आप घटाईएगा तो आपका 3 आ जाएगा इधर 95 आ जाएगा और इध आपका 2 आ जा जागा यानि क्या present in 20.23.53 गराम ओक्सीजन इतना गराम मां लेते हैं कि इतना गराम मेटल जो है इतना गराम oxygen में पाया गया है तो 100 गराम मेटल कितना में पाया जाएगा तो 100 गराम मेटल प्रजेंटीन कितना तो 23.53 अपन 76.47 इंटू 100 इतना oxygen में पाया जाएगा unity में थरचा निकाल दिये बिल्कुत similarly उसी pattern से हम क्या करेंगे दूसरा आपका दिया हुआ है 61.78 धातू जो है वो कितना में पाय जागा तो 100 में से घटा दीजिए इसको भी इसको भी क्या कि ग्राम oxygen में पाया गया इतना ग्राम oxygen में इतना metal पाया गया दूसरा का तो 100 ग्राम में कितना एक में कितना हो जाएगा तो 33.22 upon 61.78 in 200 इतना ग्राम oxygen हो गया तीसरा भी आपका दिया हुआ है 51. ऐसे ही लिखेंगे similarly करके डालेंगे यह क्या है 51.68% 51.61 gram डाल देते हैं इतना में कितना तो घटा दो 100 में से इसको भी जब 100 में से घटाईएगा तो 51.68 में से 100 में से इसको घटाना है तो कितना हो जागा यह 2, 3, अभी कितना जागा 8 और यह कितना जागा 48.32 gram आपका oxygen है अब इसमें 100 gram क्या माल लेंगे मैटल माल लेंगे तो कितना होगा 48.32 अपॉन कितना 51.68 गुने 100 यह आ गया अब हमको कोश्चन में क्या पूछ रहा था वो देखेगा इतना तो 100% था मैटल का ऑक्साइड है मैटल इतना है तो बचा हुआ oxygen होगा मैटल इतना है तो बचा हुआ oxygen 100% यानि 100 में इतना है तो 100 में से घटा देंगे तो बचा हुआ oxygen होगा मैटल इतना है तो बचा हुआ oxygen होगा तो 100 gram में हम सारा data निकाल लिए इसका भी निकाल लिए इसका भी निकाल लिए और इसका भी निकाल लिए सारा डाटा हम हंडेड में आपको निकाल के रख दियें कि हंडेड में कितना होगा अब तीनों को क्या कर दीजेगा compare कर दीजेगा जैसे कीजेगा तो किस नियम को follow करेगा conservation of mass के नियम को follow करेगा किसको क्योंकि mass को compare कर रहे वाजा है तो तो तीनों को जैसे इकाओ Canon system को follow किया conservation of mass को तो यह भी एक Against question था तो ऐसे आपको पूछा जा सकता है question यहां पर भी percentage होगा कि इतना परसेंट जो है तो मैटल का ओक्साइड था तो मैटल था percentage दिया हुआ था तो जो बचाव मालों के 20% यानि मालों की कोई मैटल सोडियम का अक्साइड है जिसमें 20% sodium पाया गया है तो sodium का ओक्साइड यह means क्या na2o यह दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि 20% आपको मैटल है sodium तो 80% क्या होगा oxygen होगा तो इतना इतना दिया हुआ था इतना इतना दिया हुआ था तो हम 100 में से घटा-घटा के oxygen निकाल लिए 100% निकाल दिए मास के रैसियों को follow किया तो इसलिए conservation of mass बोल दिए ठीक है अब कहता है एक तत्व के दो समस्थानिक का कौन सा और कौन से गुन एक दूसरे से भिन होते हैं कौन सा और कौन से गुन तो समस्थानिक तत्व किसको कह रहाता है isotops को कह रहाता है समस्थानिक तत्व किसको कह रहाता है ध्यान से समझेगा आइसो को कहा जाता है Iso Tobs में क्या होते है तो थे एक ची ध्यान दो कि Iso Tobs में Single Element का चरचा किया जाता है Single Element जिसका atomic number नमेटा हो और atomic mass अलग हो यानि electron, proton सेम होते है neutron का संख्या एक दूसरे से भेरी कर जाता जैसे हम आपको कुछ पहले तो यह single element यह अकेले single element में काम में आता है बादमा के sum में element differ करता है अभी हम बहुत कुछ आपको चर्चा करके बताएंगे इसके विशह में जिससे आपको बदल बदल के question पूछता है आज के बाद आपका एक भी question छुटने वाला नहीं है यह सार्दा वाला कह रहा है यह सार्दा वाला कह रहा है और सार्दा वाला जो बोलता है वो करके दिखाता है यह आपको idea हो गया होगा आप हमारे साथ बने हुए है आप देखिएगा isotopes आपका single element में काम करता है तो मान लिजी कि कोई element हम ले लेते हैं hydrogen hydrogen का 3 isotopes होता है hydrogen का 3 isotopes होता है एक आपका protium होता है एक आपका deuterium होता है एक आपका tritium होता है ठीक है तो इस सबका atomic number one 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 mass इसका one होगा इसका two होगा और इसका three होगा electron proton और neutron देखिए तो जितना atomic number यानि एक electron इसमें एक इसमें एक इसमें proton एक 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 atomic mass में से atomic number को घटाते हैं तो number of neutron 1 में से 1 गया 0 2 में से 1 गया 1 और 3 में से 1 गया यह उल्टा लिखा हुआ है गलत लिखा हुआ है left side लिखाएगा वो right side लिख सकते हैं तक कहां भैरी किया neutron में भैरी किया number of neutron भैरी कर जाता है number of neutron भैरी कर जाता है या nuclear charge में भैरी एसन आ जाते हैं ठीक है यह हम लिख सकते हैं अब इसके बाद और भी ले लो जैसे आपका carbon ले लेते हैं तो carbon का 6, 12 carbon का 6, 13 carbon का 6, 14 यह हो गया अब देखिए इसमें भी देखिए atomic number सेव है सब जगा दिखाई दे रहा होगा atomic mass तो electron, proton और neutron तो इसमें 6 electron 6 electron, 6 proton, 6 proton 6 proton, 6 proton atomic number proton होता है जितना proton उतना ही electron या neutron 12 में से 6 गया 6, 13 में से 6 गया 7, 14 में से 6 गया 8, काहां भैरी किया number of neutron में, कोई दिकत number of neutron में, वैसे ही आप देख लिजे, chlorine का ले लेते हैं तो chlorine 17, 35 chlorine 17, 37 अब यहां पर देखिए यह दोनों atomic number से में atomic mass भैरी कर रहा है, electron 17, electron 17 proton आपका कितना, 17 17, neutron आपका कितना 35 में 17 गया, तो 18 37 में 17 गया, तो कितना आ गया 20, काहां भैरी किया neutron में भैरी किया, वैसे ही एक और example ले लेते हैं, जैसे oxygen है, oxygen है, oxygen है, oxygen तिन को आइसोटोप्स होता है, 8, 16 8, 17 और 8, 18, 8, 16 8, 17 और 8, 18 अब इसमें electron, proton और neutron आप लोग देखिए, देखिए इसमें electron, proton, neutron, neutron, जल्दी निकाल के बताओ, कितना होगा, तो जितना atomic number, electron कितना 8 गो, 8 गो, 8 गो आप proton कितना हो जाएगा 8 गो, 8 गो, 8 गो आप निउट्रोन कितना हो जाएगा, 16 में से 8 गया, 8, 17 में से 8 गया, 9 और 18 में से 8 गया, 10, तो आठ 9, 10, तो ये कुछ आपके isotopes थे, जो single element का होता है, उमीद है, आपको समझ में आगया होगा, जल्दी छापिए, हम कुछ और बताने वाले हैं, जल्दी छापिए, हो गया, अब देखिए, ISO tops के बाद हमारा दूसरा चीज़ क्या आता है, ISO 12 आता है, मिटाते हैं, आप देखिएगा, दूसरा हमारा क्या आता है, ISO 12 आता है, इसको बेटा धंग से समझेगा, कुछ आपके टर्म है, जिससे question बड़ावर पूछा आता है, ISO 12 होता है, ISO 12 को हम लोग सम भारिक बोलते हैं, सम भारिक मतलब समान भार वाला, क्या वाला, समान भार वाला, तो ये different element में काम करता है, किसमें काम करता है, different element में, वो same element में काम करता था, एक ही element में, ये different element में काम करता है, इसका atomic number जो होगा, atomic number वो change करेगा, ठीक है, वो vary करेगा, और इसका atomic mass जो होगा, atomic mass वो आपका क्या करेगा, सेम रहेगा सेम रहेगा यानि क्या सम अफ प्रोटोन अप्लस न्यूट्रोन प्रोटोन और न्यूट्रोन क्या होगा अल्वेज सेम रहेगा इसका जो होगा प्रोटोन और न्यूट्रोन क्या होगा अल्वेज सेम होगा हमेशा सेम रहता है प्रोटोन और न्यूट्रोन इसका हमेशा सेम रहेगा ठीक है जैसे हम एक एक्जामपल लेते हैं जैसे आप एक्जामपल अलग अलग अलिमेंट का लेना है तो आप अलिमेंट का एक्जामपल ले सकते हैं जैसे हाइड्रोजन को ले लो और हिलियम को ले लो किसको ले लो hydrogen का 1 hydrogen का atomic number 1 और atomic mass आपका माल लेते हैं 3 है और helium का 2 और atomic mass कितना हो गया helium का atomic mass कितना हो गया 3 हो गया helium का atomic mass कितना हो गया 3 हो गया यह ले लिए अब इसके बाद जैसे ही आप देखिएगा इसमें तो आपका क्या आएगा तो electron आपका 1 आएगा इसमें 2 आएगा proton इसमें 1 आएग अगर देखेगा इसका 2 आएगा और इसका कितना आएगा एक आएगा दू और एक आएगा तो बैरीघेस न कहां Pam and neutron- आपका एलाक्ट्रोन प्रोट्रोन न्यूट्रोन तीनों अलग होता है एलाक्ट्रोन का संख्या इसमें एक है एलाक्ट्रोन का दू है देख रहा है एलाक्ट्रोन भी डीफर कर रहा है प्रोट्रोन भी डीफर कर रहा है और न्यूट्रोन भी डीफर कर रहा है यानि तीनों त और दूसरा चीज याद रखेंगे प्रोटन और न्यूट्रों जो होता है उसका सम्सेम होता है अब इसका एक और एक और एक्जामपल हम लोग ले ले तो और किलियर हो जाएगा concept हमारा बहुत बेतर हैगा potassium और calcium का ले लो जैसे माल लो कि potassium का 19 हो गया 40 हो गया और calcium का 20 और 40 हो गया 20 और 40 हो गया mass आपका same है mass same है number आप देखिए electron इसमें कितना हो गया ते इसमें 19 गो हुआ इसमें 20 गो हुआ भैरी कर गया proton देखिए इसमें 19 गो हो गया proton और इसमें कितना हो गया 20 गो हो गया और neutron देखिएगा इसमें तो 40 में से 19 गटा हो तो 21 गो हो गया भी 40 में से 20 गटा हो तो 20 गो हो गया तीनों डिफर किया electron proton और neutron तीनों डिफर किया लेकिन proton और neutron को जोरिए गा तो सम 40 आ रहा है यहां पर भी proton Neutron और Neutron को जो लिएगा तो समझे कितना रहा है? 3 आ रहा है 3 है तम कितना रहा है? 3 है दो कि उपर Atomic Mass 3 तीन था 40-40 है तो उमीद है आइसो बार भी आपको समझ में आγया होगा आइसो बार भी क्या आगया होगा? समझ में आगया होगा टिक है? अब देखिएगा तो तीसरा टर्म हमें स्टार्ट करते हैं मिटा दे चलिए तीसरा टर्म हम बताते हैं आपको आईसो डायो फर्स क्या होता है हमने इससे पहले एक्सेट करवाया था उसमें आया था लेखिन बहुत ज्यादा समय नहीं मिलने के कान हम उसको छोड़ दिये थे अब हमारा अगला टॉपिक है आईसो डायो फर्स आइसो डाइओ फर्स क्या होता है तो ये भी different elements में होते हैं किसमें होते हैं different elements में होते हैं इसके भी elements क्या होते हैं अलग-अलग होते हैं जिसमें number of proton or neutron का जो difference होता है proton में से neutron को घटाईएगा तो उसका difference क्या आजाता है same आजाता है different elements having different number of neutrons and protons का difference जो होगा different elements having same number of difference of neutrons and protons, neutrons and protons, जिसके protons and neutrons का difference क्या होता है, वो protons and neutrons का difference आपका same होता है, जैसे इसका भी example लेलो, इसका भी example लेलो, boron carbon, जैसे आपका boron लेते हैं और carbon लेते हैं, तो boron का atomic number 5 होगा, और carbon का atomic number क्या होगा, 6 होगा, ये 12 हो जाएगा, और boron का mass कितना होता है, जैसे जल्दी बताइए, boron का mass कितना होगा, तो boron का mass 11 होगा, और carbon 13 लेंगे, आइसो टॉप्स, ये आपका 13, ये आपका 11, आप देखिए, इसमें क्या किजिए, electron बताइए, तो electron आपका इसमें कितना आजाएगा, पांच 6 इसमें 6 गो, proton बताइए, तो 5 और 6, और neutron बताइए, तो हमको electron, neutron बताइए, तो neutron कितना होगा, 11 में से 5 गया 6, और 13 में से 6 गया 7, अब देखिए, यहाँ पर क्या किजिए, 6 में से 5 को घटा दीजिए, तो 1 आगया, और यहाँ पर neutron साथ है, proton 6 है, 7 में से 6 को घटा ये एक आगया, यानि number of neutrons क्या होगा है, सेम होगा है, तो वैसा तत जिसमें अलग-अलग element लेते हैं, और neutron का neutron में से proton को घटाने पर अंतर समान आ जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ISO डायोफर्स बोलते हैं, क्या बोलते हैं, आइसो डायोफर्स बोलते हैं, अब जैसे nitrogen है, 7 ले लो, 15 ले लो, फ्लोरीन ले लो, 9 ले लो, 19 ले लो, अब कितना electron आपका कितना ? में से साथ फ्लोर्टोन ले लो, इसका कितना ? नो गो, अब 15 में से 7 गया, खाई दे रहा है दोनों में वन वन आ गया तो इसको आइसो डायो फर्स का जाता है क्या कहा जाता है आइसो डायो फर्स का जाता है हो गया अगला टर्म देखते हैं अब देखिए आइसो डायो फर्स के बाद आइसो न्यूट्रोंस होते हैं या आइसो न्यूट्रोनिक बोलत मतलब उट्रा 敬या हो ऊपोगा इसमें न्यूट्राइं का संख्या मतलब न्यूट्राइं गया होगा मतलब इन gotta of neutron तो 3 में से क्या घटा दो 1 घटा दो कितना गया 2 आइस में निकाल लो तो 4 में से 2 घटा दो कितना गया 2 इट मींस क्या number of neutron जिसके सेम होते हैं उसी को iso-neutronic तत्व कहा जाता है क्या कहाता है iso-neutronic तत्व कहा जाता है यहां तक समझ में आया potassium 49 49 calcium ले लो जैसे आपका potassium 49 49 calcium 20 40 ठीक है अब इसमें number of neutron निकाल दो तो 49 में से किसको 19 को घटा दीजेगा तो कितना 20 आएगा और यहां 40 में से 20 को घटा दीजेगा तो कितना आएगा 20 आएगा यहां भी 20 यहां भी 20 तो दोनों क्या हो गया शेम हो गया तो इसको iso-neutronic तत्व कहा जाता है क्या कहा आता है iso-neutronic तत्व कहा जाता है हो गया अब इसके बाद हमारा अगला टर्म होता है iso-ster चलिए यह कुछ important terms था उस सब को में define कर रहे हैं अब अगला टर्म हमारा क्या आता है iso-ster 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 में क्या होता है molecules अनू जिसके पास having same number of atoms and electron same number of atoms and electron जिसमें electron का संख्या भी same होता है और परमानू का संख्या भी same होता है वैसे molecules जिसमें electron और परमानू दोनों same हो जैसे co2 और n2o ले लो co2 और n2o ले लो अब इसमें atom निकाल लिए देखिएगा carbon एगो oxygen दूगो तो एक प्लस दूगो बराबर कितना हो गया तीन इसमें nitrogen दूगो oxygen एगो कितना हो गया तीन गो हो गया ठीक है अब हमको निकालना क्या electron तक carbon का atomic number 12 तो 12 electron आइसका 16 8 तो आर दूनी 16 electron 16 12 कितना 28 इसमें इसका 7 दूगो है तो 7 दूनी 14 आइसका कितना 8 14 आठ कितना हो गया 14 साथ दूनी 14 और 8 यहां क्या 6 दूनी 12 और 6 न एक में यहां पर 6 था आप 16 चो कितना हो गया 22 और यहां पर 14 8 कितना हो गया 22 आगे ना number of atoms भी होंगे और number of क्या number of electron भी शेम होगा तो वैसा तत्व जिसका number of electron भी शेम हो और number of atoms भी शेम हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं iso stars बोलते हैं उस अनों को आई-सो-stars का जाता है calcium oxide और kate को ले लिजे calcium oxides और kate को ले लिजे अब यहां पर देखिए तो number of atom कितने परमानू कितना कितना है एगो calcium एगो oxygen one plus one two आ गया यहां पर एक potassium एक fluorine कितना हो गया two आ गया अब इसके बाद क्या बचा हमारे पास electron थे calcium का atomic number कितना होता है calcium का 20 होता है तो 20 को electron हो गया और oxygen का 8 होता है तो 8 कितना हो गया 28 इसका लिखेगा तो 19 हो गया इसका fluorine का 9 हो गया 19 है नहुकितना हो गया 28 तो electron भी शेम हो और number of atoms सब्सेंग हो उसी को क्या कहा जाता है isoster कहा जाता है यह molecules में काम करता है किसमें काम करता है molecules में काम करता है अब एक और तत्व है हमारे पास उसको भी पर लेते हैं जिसको ISO electronic बोलते हैं क्या बोलते हैं ISO electronic एक चीज बेटा याद रखो हम जो भी concept आपको deliver कर रहे हैं 8 9 10 11 12 भी पर ली जेगा तो इतना concept को deliver करता होगा एक एक करके लेखिन आपके syllabus में चुकि 12 का भी बच्चा परिक्षा देता है और तेंथ का भी बच्चा परिक्षा देता है अप टू आपका engineering लेबल तक जाईएगा फिर भी concept इतना ही रहेगा थोड़ा बहुत टीपिकल चीज बदलेगा जैसे आपको हम अभी तर सेम एलक्ट्रोन वाला जैसे मान लोग क्लोरीन है और आरगन है तो आरगन का अटामिक नंबर 18 होता है क्लोरीन का 17 होता है तो सी एल माइनस कर दो इसमें भी अलग अलग एलिमेंट्स होंगे ठीक है डिफरेंट एलिमेंट्स होगा आयंस भी हो सकता है ठीक है डिफरेंट अटम सो 17 था एक ले लिया थे कितना हो गया अठारगों अठार एलक्ट्रोन जैसे मान लिजी और भी जाम पर लेते हैं एन थ्री माइनस ठीक है नाइट्रोजन का साथ गों माइनस 10 होता ही है तो यह सारे के सारे क्या हो गया अई सोघ्रों साथानी का कौन सा कौन और पर मानु संख्या क्या होता है तो परवानु संalgia क्या हता है एक तप जिसका समझ थानिंग एक टॉमिक नंबर सेम और एकॉमिक मास डीफर करेगा ना तो मास बन या क्या करेगा डीफर कर गागा ठेक है अब आपको सम्झ में आ गया होगा अब देखिएगा अगला oxygen अब question सब देखिए क्या काता है Almonium का Oxides होता है Almonium का Oxide Al2O3 होता है इसे पहले भी बताएं यहाँ पर Almonium आपने Metallic Behavior को लुच करता है और यह अपना Non Metallic Behavior को लुच करता है क्योंकि Metal है तो Metallic Behavior होता है इसमें क्या होता है Almonium पर 3 Go 플स होता है आई 2 Go दिया हुआ है तो यह मिला कर जब हम इसको आपस में रियक्ट कर वाएं तो यह उभय धर्मी बन गया यानि इसके चार्ज बैलेंस कर गया इस पर तीन दुनी छोगो प्लस यानि यह पूरा पर एल्मूनियम पर कितना सिक्स प्लस और यह उक्सीजन वालापन कितना गया इस इसमौज में आ जीक्स नीटल कर दिया तो अलमूनियम ऑक्साइड बना लिया समझ में आक यह गया होगा नेक्स्ट कोोशन करता है अधाट वह में दरब्ध होता है ही कि सबस्था पा तो car तो नान ही से क्याओ यहáficल्स भी च्छांगे तुमको याद रखना रहें लुदा कभी मौका विखा देंगे इसने पूंचरा है कि अधातू जो द्रब के फार्ड में ननल नवीठल होता है ब्रोमी तुमें आपका और हातू जो द्रब के फॉर्म में पाया जाता है ठीक है नहीं तो गैसेज के फॉर्म में होते हैं अधातू काता है मुद्रा मिस्र धातू क्या करा है कि मुद्रा मिस्र जो कि मुद्राइं सिक्के बनाने के लिए काम में आती है उका संग घट होता है यानि का काता है सिक्का जो आता है सबस्क्राइब तेन चार बंहें और 2 bizarreapter करने कर डिय बतात है तरकेश सबस्क्राइबे शूटेगा ज्यां जरता पहले नहीं होता था इक ग了 का? तो काता है किसका होगा तो इसमें बीटा सिक्का जो बनता है उसमें कौपर आपको 88% होता है और इसमें टीन को मिला दिया जाता है कितना 12% टीन को मिला दियाता है कौन सा option होगा ya optionолж a 12 percent कुसको मिला जाता है टीन को मिला दिया एता है सिक्का में बाध मां की जो part होता है वह total का total AVI कstyle checks, copper होता है three nhau 5-12% तक डाला जाता है कितना डाला जाता है वैसे इसमें आपका 12-12% तक डाला आता है 5-12 अप्षन नहीं दिया हुआ था तो टीन का एमाउंट 5-12% होता है तो मैक्सिमुम एमाउंट आप्षन टैली का राता इससे इसे लिए हम क्या किये इसको टिक कर दिये ठीक है नेक्स कोशन देखिए गा क्या काता है प्रवल्तम बंध तो एक चीजा रखो बंधन कोई भी हो आयनिक मॉन और हो कोवैलेंट मॉन नहीं मैय टालीक बंद हो कौर्डिनेट मॉन फोन नहीं जितने भी बंद आते हैं बनाना बोंड हो तो बोंड हो बहुत सारे बोंड आते हैं ठीक है तो यह बोंड में आपका यहां जो दिया गया है तो जिसमें नंबर आफ बोंड का संख्या बर जागा बेटा वो उसका एस्टेबिलिटी बर जागा मालो रसरी है एक रसरी है एक रसरी को दू बार लापेट उसमें धौगे लपेट कि यहाँ पर मोल्टिपल बोंडिंग में řमीच होगान य परी यहांसा बोनलिंग जमतर का है यनौड को सब्सक्राइब प्राकृतिक गैस के मुख रूप से होती है यानि जो हमारा नेचर में गैसे पाया जाते हैं उस गैस में मुख रूप में कौन चीज पाया जाता है वही पूछा जा रहा है तो प्राकृतिक गैस का भी कभी हम चर्चा करेंगे तो वहां समझाएंगे फिलहाल प्राकृतिक ग प्राक्रितिक गैस में आपका मुख रूप से जो पाया जाता है मिथेन पाया जाता है अब नेक्स देखिएगा अगला कोशन कहता है कि बिल्डिंग में अब यह सब तो इन और गेनिक में पढ़ाते हैं नेमन में से कौन सी गैस परयोग की जाती है तो गैस तो एसी टिलीन प प्रयोग की आयता है और एसी टिलीन क्यों की आयता है क्योंकि एसी टिलीन का दहन अधिक उसमा छेपी होता है और दहन के दवरान उत्मा उसमा जो होता है वह आपको ऑक्सी एटिलीन ज्वाला के रूप में बेल्डिंग के लिए उप्योग में लाया आता है ठीक है बहुत अधिक उत्माशीन होता है और वो जब उसको आप जलाईएगा तो जलाने के बाद वहाँ पर oxyacetine का प्रयोग हो जाता है और वही oxyacetine एक टूटा हुआ पार्ट को दूसरे टूटा हुआ पार्ट से जोड़ने का काम करता है और building वाला लोहा चर जाता है ठीक है तो इसलि यहां से wanna यहां से फसलिगा इसलिया एगो चलाया इसके पास्तो निर्मान किसका कर लिया इसका पिर वही कहानी एक सिग्मा बोन तूटा था उपर वाला यहां तूट और फिर जूट के क्या अब नहीं तूटेगा अब नहीं तूटेगा CH3, CH2, CH3, CHCl2 का फोर्मेशन किया है तो कौन सा आप्शन है तो आप्शन आपका B is the correct आप्शन ठीक है समान नाम का फॉस्चीन होता है यह आपका carbon tetra chloride दिया हुआ था यह फॉस्फोरिक फॉस्फeping फॉस्फोरिक फ्लोडाइड दिया वाता, CO2, pH 3, यह सम नहीं होगा, ठीक है, इसका नाम होता है, नेम कहता है, नेम लिखित में से किसका उप्योग आग बुझाने के लिए किया जाता है, तो आग बुझाने के लिए कार्बन टेटरा क्लोडाइड का प्रयोग किया जाता है, आग बुझाने के लिए कार्बन टेटरा प्रयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है, क्योंकि यह आपका और जोलन सील पदार्थ होता है, अपका पेट्रोल डिजल का जो टैंकर होता है, तो उस पर लिखर आता है, highly inflatable gases, ठीक है? तो यह highly inflatable gases यानि अती प्रती जोलन सील पदार्थ नहीं होता है, और जब इसको हम क्या करते हैं, इसी का नाम पाइरीन है, पाइरीन के रूप में पाइरीन अगनी सामक यंत्र आता है, उसमें आपका टैर्टरन के कारबन टेटरा क्लोराइड ही पाया जाता है, जो अती प नाभिक, सोडियम का यहां दिया हुआ है, एक ग्यार और तैस, आप देखो बेटा, इसमें एलाक्टरोन कितने होगे इसको तो खूब पढ़े, इस पूरी एपिसोड में खूब पढ़े, मोडरन वाला को, एलाक्टरोन कितना है, 11, प्रोटोन कितना हो जागा, 11, और होता है, प्रोटोन घार अगो है, तो होगा नहिczenie, और नूद फोटोन तैस गोटो हैं, तो क्या होगा, ंडी ओप्सन होगा, बारो आपका निूट्रोन कितना हो, बारो निूट्रोन PBOneWe, आपका पाए जागा, सोडियम के नूख्लियंस में पाया जागा, ठीक है, क्योंकि नुक्लियस में proton और neutron पाये जाते हैं, electron पाये नहीं जाते हैं, तो बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही अच्छा lecture था, ठीक है, अब आप लोग क्या किजेगा, इसको revise करते रहिएगा, याद रखिएगा कि सारदा classes आपको, last में आपको 1000 approximately जब आपका परिच्छा होगा, उस को दिया जाएगा, हसते खेलते मुस्कुराते रहिए, मल लगा के पढ़ते रहिए, तब तक के लिए best of luck, thank you